आज मैं बना रही हूँ chocolate ganache. तो इसके लिए मैंने यहाँ पे अमूल की फ्रेश क्रीम ली है। ये 250 फिफ्टी का पैकेट है। ये पूरा पैकेट नहीं लगेगा, इसमें से जितना लगती है उतना निकाल के लेंगे। और मैंने ये मोरडे कंपनी का डार्क कंपाउंड लिया है। ये 400 ग्राम का पैकेट है।
chocolate ganache बनाने के लिए फ्रेश क्रीम 200 ग्राम चाहिए और डार्क कंपाउंड 400 ग्राम, यानी कि एक भाग फ्रेश क्रीम का लेंगे तो दो भाग चॉकलेट लेना है। ये देखिए इस तरह चार स्लैब में पैकेट में चॉकलेट आती है, यानी कि एक स्लैब 100 100 ग्राम का होता है। अब इस चॉकलेट को बारीक कट करके लेंगे। चॉकलेट को कभी सीधा ना काटे, तिरछा काटे। तिरछा काटने से बहुत इजीली कट जाती है। इसे एकदम बारीक कट करके लेना है। चॉकलेट को बारीक कट करके लेने से बहुत इजीली मेल्ट हो जाती है। इसे डबल बॉयल पे ज़्यादा टाइम तक मेल्ट करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। ये देखिए इस तरह मैंने चॉकलेट को बारीक कट करके लिया है। अभी क्रीम मेज़र करके ले लेते हैं। वेट मशीन पे पतीला रखकर इसके वज़न को माइनस कर लेंगे पहले। अब इसमें क्रीम डालेंगे तो 200 ग्राम क्रीम चाहिए chocolate ganache बनाने के लिए। ये देखिए 200 ग्राम क्रीम ले लिए। इस क्रीम को अच्छे से गर्म करके लेना है। इसको चलाते हुए गर्म करना है, नहीं तो ये नीचे में लग जाएगी और क्रीम जल जाएगी। क्रीम को अच्छे से गर्म होने देना है चलाते हुए। क्रीम अभी अच्छे से गर्म हो चुकी है। इसे अभी कट की हुई चॉकलेट में डालेंगे। क्रीम चॉकलेट में डालते ही देखिए मेल्ट होने लगी है, तो इसको अभी अच्छे से मिक्स करके लेंगे। ये देखिए ऐसे चलाते हुए इसको अच्छे से मिक्स करके लेना है। यहाँ पर मैंने एक मिक्सर लिया है, इसे अभी मिक्स करके ले रही हूँ। ये देखिए चॉकलेट अच्छे से मेल्ट हो चुकी है। इसमें कोई मुझे चॉकलेट के पीस नहीं दिख रहे हैं। अगर आपके पीस ऐसे चॉकलेट के इसमें रह जाएंगे तो इसको डबल बॉयल पे कैसे मेल्ट करना है आपको मैं दिखाती हूँ। ये पतीले में मैंने पानी लिया है, बहुत कम लेना है, ज़्यादा पानी नहीं लेना है। इस पानी को अच्छे से गर्म करके लेना है। पानी गर्म हो गया है तो इसके ऊपर ये चॉकलेट का बाउल रखेंगे और इसको ऐसे चलाते हुए मिक्स करके लेना है।
ऐसे चलाते रहेंगे तो जल्दी से चॉकलेट मेल्ट हो जाएगी। बहुत ज़्यादा टाइम तक डबल बॉयल पे इस चॉकलेट को नहीं रखना है। अगर ज़्यादा टाइम तक डबल बॉयल पर मेल्ट करते रहेंगे तो चॉकलेट जल सकती है और कड़वी भी लगेगी। ये देखिए अभी चॉकलेट मेल्ट हो चुकी है। इसको अच्छे से मिक्सर से मिक्स करना है। जितना आप मिक्सर से मिक्स करेंगे उतना इसमें शाइन आ जाएगा। ये देखिए कितनी शाइनी chocolate ganache बन के तैयार है। अब इस ganache को ऐसे ही ठंडा होने देंगे बाहर। मैं इस ganache को अभी बाहर ही ठंडा होने के लिए रख दे रही हूँ। आप चाहे तो फ्रिज में भी ठंडा होने के लिए रख सकते हैं। ठंडा होने के बाद इस तरह से ये ganache गाढ़ा हो गया है। अब इस chocolate ganache को एक प्लास्टिक के डिब्बे में ले लेते हैं। डिब्बा एकदम सूखा चाहिए, गीला नहीं, नहीं तो chocolate ganache ख़राब हो सकता है। अब इस डिब्बे में chocolate ganache को निकाल के ले लेते हैं। ये chocolate ganache का कहाँ कहाँ यूज़ होता है ये आप भी देखते हैं। तो सबसे पहले एक कटोरी में दो चम्मच chocolate ganache को ले लेते हैं। मैंने यहाँ पर ये पतीले में पानी गर्म होने के लिए रखा है। अब इसमें चॉकलेट को ये मेल्ट करके लेंगे। आप चाहे तो इसको डबल बॉयल पे भी कर सकते हैं, लेकिन ये छोटी कटोरी है इसलिए मैंने इस गर्म पानी के पतीले में रख रही हूँ। बहुत जल्दी से ये ganache मेल्ट होता है। इसको ज़्यादा टाइम तक गर्म पानी में या डबल बॉयल पे रखने की ज़रूरत नहीं है। ये देखिए इस तरह से ये मेल्ट होके ऐसे पतला हो गया है। इसमें दूध वगैरह कुछ भी ऐड नहीं करना है। तो इस तरह से ये ganache को यूज़ करके मैंने ट्रफल केक बनाया था। तो ये ट्रफल केक के लिए इस तरह का गाढ़ा ganache यूज़ में आता है। अब इसी ganache में मैं थोड़ा सा आधा चम्मच जितना दूध ऐड करके इसको गर्म करके ले रही हूँ। थोड़ी देर में इसको बाहर निकालना है, ज़्यादा टाइम तक गर्म पानी के अंदर नहीं रखना है। अभी चम्मच से इसको अच्छे से मिक्स करना है। ये देखिए इस तरह से अभी दूध ganache में अच्छे से मिक्स हो गया है। इस ganache को अभी चॉकलेट केक के लेयर्स के अंदर आप यूज़ कर सकते हैं।
बस राहू दे.
अब इसी ganache में मैं थोड़ा सा आधा चम्मच जितना दूध ऐड कर रही हूँ और इसको थोड़ा सा गर्म करके लेना है। गर्म करते वक्त इसमें थोड़ा सा बटर ऐड करना है। बटर ऐड करने से ये ganache को हम जब चॉकलेट केक के ऊपर डालेंगे ड्रिपिंग के लिए या ऊपर साइड में, तो उसमें अच्छे से शाइन आएगी। बस बटर मेल्ट होने तक इसको गर्म होने देना है। ये देखिए इस तरह से अभी अच्छे से मेल्ट हो चुका है। लेयर्स के बीच में डालने के लिए थोड़ा सा गाढ़ा चाहिए और ऊपर जब हम केक के ऊपर डालेंगे या फिर ड्रिपिंग करेंगे उसको थोड़ा सा chocolate ganache को पतला करना है, इसलिए हमने थोड़ा सा और दूध ऐड किया था। ये देखिए इस तरह ड्रिपिंग के लिए हम ये ganache यूज़ कर सकते हैं।
चॉकलेट को आप डायरेक्ट मेल्ट करके डिपिंग के लिए यूज़ करते हैं तो उतनी शाइन नहीं आती है जितनी कि इस ganache से शाइन आती है। तो इस तरह से आप ये chocolate ganache बना के एक महीना भर तक स्टोर करके फ्रिज में रख सकते हैं, ये ख़राब नहीं होता है। एक महीना भर तक अच्छे से फ्रिज में रह जाता है। अगर इसको आप बाहर रखेंगे तो चार से पाँच दिन ही रहेगा, लेकिन फ्रिज में एक महीना भर तक स्टोर करके रख सकते हैं। इसी तरह से chocolate ganache बना के रखकर आप किसी भी चॉकलेट केक के लिए इजीली इसे यूज़ कर सकते हैं। अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा होगा तो मेरे चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।